तो हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों को मैं स्वागत करती हूँ। तो यहाँ पे देख लीजिए, मैं यहाँ पे एक कपड़ा ली हूँ। आप कोई भी कपड़ा ले सकते हैं। यहाँ पे मैं अपना हाथ से बनाया हुआ प्रिंट किया हुआ मैं ली हूँ। और यहाँ पे कुछ रद्दी कपड़े हैं जो बेकार पड़े रहते हैं, वो सब कपड़े यहाँ पे मैं ले रखी हूँ। और आपके घरों में भी इन सारे कपड़ों मतलब ऐसे ऐसे ढेर सारा कपड़ा इधर से उधर होता रहता होगा। तो देखिए, ये कपड़ा मैं इस तरीके से मैं फोल्ड कर लूँगी यहाँ पे। तो देख लीजिए, इतना बड़ा कपड़ा है, चाहे तो आप छोटा साइज़ भी ले सकते हैं, इससे बड़ा भी आप ले सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पे ये ओपन वाला पल्ला है और इधर कुछ मैं सिल दी हूँ, तो आप लोगों को दिखाने के लिए मैं यहाँ पे छोड़ी हूँ। यहाँ पे देख लीजिए, तो इधर इस प्रकार से आप फोल्ड करके आप उसको बना सकते हैं, नहीं तो आप इतना बड़ा, तो यहाँ पे मैं इतना बड़ा पूरा का बना रही हूँ। इधर ओपन साइड है और इधर क्लोज साइड है और फिर इधर भी ओपन साइड है। तो देख लीजिए, एक साइड क्लोज है, बाकी चारों तीन तरफ मतलब बंद है। तो देख लीजिए, इसको ओपन से ओपन की ओर हमको सिलाई लगाना है, चाहे मतलब दो दो इंच में या तीन तीन इंच में आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए, सबसे पहले यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, इस प्रकार से आपको सिलाई लगाना है, अपने हिसाब से आप सिलाई लगा सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे सिलाई लगा लेती हूँ, फिर उसके बाद फिर मैं आप लोगों के साथ में मिलती हूँ। तो देखिए, यहाँ पे सिलाई लगा रही हूँ मैं। चाहे तो आप इससे कम भी ले सकते हैं, इसका चौड़ाई जो है उसको, या तो फिर ज़्यादा भी ले सकते हैं। ऐसा प्रिंट कपड़ा लेने से क्या है कि वो ज़्यादा खूबसूरत देखने में दिखेगा। चाहे तो आप सिंपल कपड़ा भी ले सकते हैं, कॉटन ले सकते हैं या रियॉन का ले सकते हैं। रियॉन का तो वो भी अच्छा होगा। फैब्रिक आपका कोई भी हो, सिर्फ देखने में तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। सिर्फ आप इस तरीके से बनाइए तो एकदम मतलब किसी को भी आप बैठा दीजिए, बच्चा को, या तो फिर आप ठंड का मौसम में उसको बैठने के लिए उपयोग कर सकते हैं आप। तो यहाँ पे देख लीजिए, मैं पूरा सिल कर कंप्लीट कर चुकी हूँ इस प्रकार से। तो आपको भी इस तरीके से आपको सिल लेना है। फिर उसके बाद यहाँ पे मेरा छोटा-छोटा एक पाइप की तरह छेदा बन चुका है। तो देख लीजिए, तो पूरे को मैं आपको दिखा रही हूँ, पूरा देख लीजिए। तो यहाँ पे जे ये जो था कपड़ा, एक्स्ट्रा कपड़ा, उसको आपको कुछ एकदम मतलब कैसे बताऊँ, इस प्रकार से आपको एक एक करके सबको इकट्ठा कर लेना है। मतलब आपको ऐसा लंबा लंबा कर लेना है आपको, ताकि आसानी तरीके से घुस जाए इस प्रकार से। ऐसा पूरा लंबा लंबा आपको डाल लेना है उसमें। तो आप किसी औजार के सहायता से डाल सकते हैं, जैसे होता है कोई पतला तार वगैरह होता है। तो देखिए, यहाँ पे मैं तार का उपयोग कर रही हूँ। तो चाहे आप मतलब आपकी अपनी सुविधा, चाहे तो आप सुई होता है एक बड़ा वाला सुई, कांटा वाला, उससे भी आप इसको डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास है एक तार, उसको उससे मैं यहाँ पे छेदा कर रही हूँ और मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। तो यहाँ पे देख लीजिए इस प्रकार से मुझको सबसे पहले तार को डालना है ऐसे छेदा में। तो तार के मदद से और मुझको इस आगे करके इस प्रकार से खींच सकते हैं। देखिए धीरे धीरे आपको इस प्रकार से कपड़ा को भी खींचना पड़ेगा, नहीं तो सिलाई टूट सकता है। ध्यान रहे आपके मन में कि सिलाई टूटे ना। तो यहाँ पे पूरे तार को इधर से उधर पार करके कुछ इस प्रकार से आपको धीरे धीरे करके हल्के हल्के तरीके से खींचना है आपको। नहीं तो मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि सिलाई किया हुआ टूटना नहीं चाहिए, टूटेगा तो फिर वो देखने में भी अच्छा नहीं लगेगा आपको। तो देखिए थोड़ा थोड़ा करके आपको इस प्रकार से खींचते हुए कपड़ों को खींचना है और सरकाना है। तो यहाँ पे देख लीजिए मैं पूरे यहाँ पे डाल चुकी हूँ। तो कुछ इस प्रकार से इसका फाइनल रिजल्ट आया है। तो इसको मैं इस किनारे किनारे वाला जो है उसे कट कर लूँगी। ये देखिए इन लोगों को, तो मैं कैंची के सहारे से मैं यहाँ पे कट कर लेती हूँ, फिर उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। तो देखिए फाइनल लुक इसका काटने के बाद कुछ इस प्रकार से है। चारों तरफ का मैं काट चुकी हूँ। तो अब यहाँ पे मुझको सिलाई लगाना है, तो इसके लिए कुछ फैब्रिक मैं लूँगी और साइड साइड पे सिलाई लगा दूँगी जिस साइड ओपन वाला पल्ला है। तो यहाँ पे देख लीजिए मैं यहाँ पे कुछ फैब्रिक ली हूँ, चाहे तो आप कोई भी फैब्रिक ले सकते हैं। तो इसको मैं पतले पतले दो इंची तीन इंची की जैसा कट कर लूँगी, उसके बाद फिर इसको मैं सिलाई करूँगी उसके ऊपर। ये मोटा रहे तो आप हाथों से सिलाई कर सकते हैं, नहीं तो अगर आपकी मशीन अगर सी सकता है तो आप मशीन से भी सिलाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए सबसे पहले यहाँ पे मैं फैब्रिक को ले चुकी हूँ। तो कुछ इस प्रकार से आपको उल्टी साइड रखना है ताकि मुझे पलट कर सीधी साइड हो सके। तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से लगा के आपको सिलाई कर लेना है। तो देख लीजिए मैं यहाँ पे सिलाई लगा रही हूँ। चाहे तो मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि अगर आपका गद्दा मोटा है तो आप हाथों के सहारे से भी सिलाई कर सकते हैं, अगर आपकी मशीन सिलने में सक्षम नहीं है तो। तो यहाँ पे मेरा थोड़ा मोटा है लेकिन भी कोशिश करूँगी मैं सिलने के लिए। तो देखिए पूरी सिलाई करने के बाद कुछ इस प्रकार से। तो वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइए और इस प्रकार का वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो के साथ में। तो अब ये उल्टी साइड भी देख सकते हैं इसका किस प्रकार से इसका रिजल्ट आया है, देखिए।
और इसको मैं नीचे बिछा के भी मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, देख लीजिए। नीचे बिछाने के बाद ये कितनी खूबसूरत लगता है, देख लीजिए। एकदम बिल्कुल ठंडे में एकदम आप उपयोग कर सकते हैं इसको, या तो फिर बच्चे को बैठाने के लिए या सुलाने के लिए, या तो फिर आप खुद भी बैठ सकते हैं इसके ऊपर।